नमस्कार दोस्तों, आप सभी को HRD International School के एंड्रॉयड एप्लीकेशन के बारे जानकारी देने के लिए मैं आज आपको एक संक्षिप्त वीडियो के माध्यम से बताना चाहूँगा कि HRD International School ने एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाई है, जिसके अंदर आप अपने बच्चे की आज के इस महामारी के दौर में जो शिक्षा है उसको आप घर बैठे करवा सकें और बच्चे की संपूर्ण जो जानकारी है विद्यालय से संबंधित वो भी आप घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए इस वीडियो के अंदर मैं आपको उस एप्लीकेशन को कैसे यूज करना है उससे संबंधित संक्षिप्त जानकारी देना चाहता हूँ। आप उसको ध्यानपूर्वक देखें। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपके जो मोबाइल नंबर है, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो स्कूल में दिया आपने, उस पर एक मैसेज आएगा। उस मैसेज के अंदर तीन जानकारियाँ होगी। पहली आपकी यूज़र आईडी दी हुई होगी, दूसरा उसमें आपका पासवर्ड दिया हुआ होगा जो आपके मोबाइल नंबर होंगे, और तीसरी चीज़ जो उस पर एक नीचे लिंक दिया हुआ आएगा, उस लिंक को आपको ओपन करना है और HRD International School का जो एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले आप देखिए, आप जैसे ही मैसेज को ओपन करेंगे तो आपके पास इस प्रकार का एक मैसेज आएगा। उस मैसेज में सबसे पहले ऊपर ऑनलाइन पैनल लॉगिन डिटेल्स दी हुई है, जिसमें यूज़र आईडी दी हुई है आपके, और इस यूज़र आईडी के नीचे मोबाइल नंबर दिए हुए हैं। ये मोबाइल नंबर इस आईडी के जो है पासवर्ड है। आपके लिए आईडी अलग आएगी और पासवर्ड अलग आएंगे। और नीचे जो लिंक दिया हुआ है उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो प्ले स्टोर के अंदर एक HRD International School नाम से एंड्रॉयड एप्लीकेशन आ जाएगा। उसको आपको इंस्टॉल करना है। यहाँ ये इंस्टॉल मेरे किया हुआ है इसलिए ओपन का आ रहा है। आप पहली बार करेंगे तो यहाँ पर इंस्टॉल का एक ऑप्शन आएगा, आप उसको इंस्टॉल कर दीजिए। उसके बाद में इसको यहाँ से ओपन करना है आपको। जैसे आप इस ऐप को ओपन करेंगे तो इस प्रकार की स्क्रीन आपके सामने आएगी। यहाँ से आप बेसिक जानकारी जो विद्यालय से संबंधित है वो प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन आपके पास जैसे ही आईडी आ जाएगी उस समय आपको इसे लॉगिन करना है। जैसे अब लॉगिन का बटन है उस पर आपको क्लिक कर देना है। हाँ, तो जैसे ही आपने इसको लॉगिन किया, लॉगिन करने के बाद आपके सामने ये दो ऑप्शन आए, यूज़र आईडी और पासवर्ड। इसके अंदर आपको जो मैसेज में मिला हुआ है यूज़र आईडी वो डालना है आपको। जैसे मेरे मैसेज के अंदर ये यूज़र आईडी मिली हुई है, इसको मैंने यहाँ टाइप किया है और ये टाइप करने के बाद यहाँ मैंने अपने जो पासवर्ड आए थे वो पासवर्ड डाले हैं।
आप इस पासवर्ड के साथ अपना लॉगिन कर देंगे तो आपके सामने इस प्रकार की एक स्क्रीन खुलेगी। इस स्क्रीन में कई ऑप्शन दिए हुए हैं। आज के युग में अभी जो प्रेजेंट में आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो इसमें ऑप्शन है वो है एकेडमी का ऑप्शन। एकेडमी के अंदर आप जाकर के अपने बच्चे की पढ़ाई शुरू कर सकते हैं। आज जो स्कूल में ऑनलाइन क्लासेस चल रही है उसके वीडियो इस एकेडमी के अंदर डाले गए। आप class wise, subject subject wise daily आप इसमें अपने बच्चे को वीडियो दिखा करके पढ़ाई कर सकते हैं। तो अपन एक बार देखते हैं कि इसमें एकेडमी में अपन क्लिक करते हैं इसको। जैसे आप एकेडमी में जाएंगे तो ऊपर ये ऑप्शन आएंगे सेलेक्ट सब्जेक्ट, तो आप इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो नीचे सब्जेक्ट आ जाएगा। अभी फ़िलहाल दो वीडियो चढ़े हुए हैं हिंदी और संस्कृत के। बाकी ज्यों ज्यों सब्जेक्ट के चढ़ेंगे नीचे ऑप्शन आते जाएंगे। मान लो आपने संस्कृत को क्लिक किया है तो जैसे ही आप संस्कृत करेंगे नीचे ऑप्शन आ जाएगा फिर वापस सेलेक्ट चैप्टर, यानी आपको कौन सा अध्याय पढ़ना है, इसको आप क्लिक करेंगे तो संस्कृत में ये आ, वीडियो चढ़ा हुआ है आपका संस्कृत अल्फ़ाबेट, यानी वर्णमाला चढ़ी हुई है, इसको आप क्लिक कर देंगे। इसको क्लिक करने के बाद आपके नीचे वापस ऑप्शन आ जाएगा सेलेक्ट सब चैप्टर, इसको आप क्लिक करिए तो नीचे वापस संस्कृत अल्फ़ाबेट आता है। अब आपको इस वीडियो को प्ले करना है। इस तरफ जो वीडियो का दिया हुआ है प्ले वीडियो, इस पर आप क्लिक कर दीजिए तो आपके संस्कृत के जो वीडियो है वो इस पर आपको दिखने शुरू हो जाएंगे और आप संस्कृत की पढ़ाई आराम से कर सकते हैं।
गुड मॉर्निंग सभी बच्चों को HRD International School के यूट्यूब चैनल पर मैं सबका हार्दिक अभिनंदन स्वागत करता हूं।
इस प्रकार से जो जो सब्जेक्ट के जो वीडियो आएंगे उसको आप देख करके अपने बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई घर पे आराम से कर सकते हैं।
आज हम संस्कृत की क्लास शुरू करेंगे।
इसके साथ इस एप्लीकेशन में जो ही स्कूलें वापस ओपन होगी बहुत सारे फीचर हैं जिनका इस्तेमाल करके आप अपने घर पे बैठ करके भी अपने बच्चे की निगरानी पूरी तरह से रख सकते हैं।
हिंदी की कई क्लासें लगी हैं, अब हम संस्कृत की क्लास शुरू करेंगे। संस्कृत एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आज के युग में बाकी भाषाओं की तुलना में बहुत हार्ड, बहुत कठिन सब्जेक्ट है।
उसका पूरा आप बायोडाटा, उसकी जानकारी, गतिविधियां आप घर बैठे मोबाइल के द्वारा अपने बच्चे पर निगरानी रख करके एक शिक्षा को बेहतर तरीके से आप अपने बच्चे तक पहुंचा सकते हैं।
आज के युग में संस्कृत लुप्त प्राय हो गई है, बहुत कठिन।
धन्यवाद।